जय हैं जय जवान जय किशान मेरे नौजवान साथियों सभी देशवासियों को मैसेज देना चाहता हूँ कि किस तरीके से लोग तंत्र की हत्या की जा रही है इसे सरकार में आप लोग भली भाती समझ सकते हो अभी आप देख रहे होंगे कि शुप्रीम कोर्ट के वАकीलों ने निकल करके लोग तंत्र की खतरे की दुहाई दी शिवियाई के चीफ ने भी कहा कि हम भी सुरच्छित नहीं है उनकी भीरे की कराई जा रही है इसी बीच में आप देख रहे होंगे कि आज चुनाव का दौर चल नहां है इस चुनाव के दौर में हमारे फोजी तेज बहादूर सिंग बनारश से अपना नामांकन दाखिल किये जो कि लोक तांत्रीक बेवफ़ा में हर व्यक्ति को चुनाव लड़ने का अधिकार है लेकिन जिस तरीके से उनको पूरे देश के अंदर से एक समर्थन मिल रहा है एक जंशाइला उमर के सामने आ रहा है उस फरकार को डर सता रही है हमारे देश के प्रधान मंत्री को डर सता रहा है कि अगर तेज बहादूर फोजी चुनाव लड़ेगा तो हम चुनाव नहीं जीत पाएंगे और तेज बहादूर जी के चुनाव लड़ने से जितनी भी पार्टियां है और शारी की शारी पार्टियां देश के अंदर जितने लाखों शंगठन बने हैं लाखों शंगठन के लोग इनका जोड़दार समर्थन कर रहे हैं और इस समर्थन को देखते हुए लोगों में भाय ब्यापत है और उनको पूरी तरीके से चुनाव से बाहर किये जाने की एक साजिस रची जा रही है और यह साजिस जिस तरीके से रची जा रही है मैं वास्तविक में कहूंगा कि 72 शालों में जितना लोगतंत्र खतरे में नहीं था उससे जादा लोगतंत्र खतरे में है मैं यह कहना चाहता हूँ कि क्या इस देश के अंदर कार्पोरेट घराने के दलाल और राजनैतिक घराने के लोग ही चुनाव लड़ सकते हैं क्या किशान का व्यटा जवाउ नहीं लड़ सकता, मजदूर चुनाव नहीं लड़ सकता लेकिन हिन लोगों ने एक अईशा कानून विवस्ता बना रखा है कि देश को गुलाम ये 10% कार्पोरेट घरानों के लोग, राजनीतिक घरानों के लोग गुलाम बना के रखे हैं कि अगर जब तक पूझी पती संसत के अंदर पहुचते रहेंगे, हम जूठे वायदे करके देश की 100 करोण जंता से केवल जंडा या दंडा उठवाते रहेंगे लेकिन अगर किशान का बेटा, मजदूर का बेटा और सीमा पर रहने वाला जवान अगर संसत के अंदर पहुचेगा तो संसत के अंदर एक बड़ी क्रांती होगी ये जो आनन फानन में अपने हितों के लिए कानून बना करके सारे राजनीतिक पार्टी के लोग अपने हितों के लिए जब कानून बनाते हैं, ब्यापारियों के लिए कानून बनाते हैं, तो कोई पोपो गंडा नहीं होता लेकिन जब किशानों के लिए नौजवानों के लिए बेरोजगारों के लिए और मजदूरों के लिए जब कानून बनाया जाता है तो कहा जाता है हमारे पार समर्थन नहीं है उनको दर्स अता रहा है कि तेज बहादूर जैसे लोग अगर संसर में पहुंचेंगे तो गरीबों की आवाज बनेंगे, मजदूरों की आवाज बनेंगे, सैनिकों की आवाज बनेंगे इसलिए मैं यह कहना चाहता हूँ कि अगर आज ना मांगकर जिस तरीके से खारिज करने की यह कोशिश कर रहे हैं, हम इनको नाकाम करके रहेंगे, हम शर्वों पर उतरेंगे, आंदोलन करेंगे और मैं यह कहना चाहता हूँ कि किस तरीके से साजिस की जा रही है आप लोग तेज बहादूर रियात हो जी से सुनिए जैहिं देश्वाचियो आपने कल नियुद पत्रों से टीवी के माध्यम से आपने जानकारी मिली होगी कि किस तरीके से मेरा नामांकन खारिज करने की साजी सरची जा रही है एक नोटीस मुझे तीन बजे दिया जाता है कि आप इस पर जवाब देजिए जैसे ही हमारे तमाम वकील साथ ही मिलकर नोटीस का जवाब देते हैं तो देखिए यहां के डियम अपने कानून को बदल देते हैं ठीक 6 बज के 15 मिंट पे हमें दूसरा नोटीस दिया जाता है कि नहीं आप सुनाव आयोग दिली जाए और 11 बजे तक आप हमें सुनाव आयोग से लिखवा के दिजिए कि मैं सुनाव लड़ सकता हूं आप मुझे यह बताइए देशवासी जो कानून के जानकार जब हम एफिडेट दे चुके हैं सारे डोकोमेंट दे चुके हैं 24 तारिक को जब हमने नामांकन किया किसी परकार का कोई अब्जेक्शन नहीं लगा है उन्होंने कहा कि आपके सारे डोकोमेंट कम्प्लीट है जब हमने 39 तारिक को दुबारा नामांकर किया तब भी चुनाव आयों की तरफ से हमें किसी परकार का कोई ऐसा आरोप नहीं था उन्होंने साफ कहा कि आपके सभी डोकॉमेंट्स के लिए रहे हैं आप चुनाव लड़ सकते अचानक 30 तारिक को नरेंदर मोदी जी के चम्चे सरे आम फलाइट लेके और यहां पर पहुंसते हैं और अधिक रिटर्न अधिकारी को पर दवाव मनाते हैं कि तेजबादुर का नामांकर किसी हालत में खारीज किया जाए रिटर्न अधिकारी मजबूर हो रहा है कि देशवाशियों से अपील है कि आज अगर दी अपनी आ अधिकारी भाई सुन रहे हैं कहीं भी हैं आप इंदुस्तान के किसी भी कोने में ट्विटर पे फर्स वोट्सोप फर्स उसके उपर जवाब मांगे कि तेजबादुर का नामांकर करने का अधिकार तुम्हें किस ने दिया कैंजिल करने का सहरा अदमी का करते हुए बनता ह कि तेजबादुर ट्विटर पे टोप 10 में जा रहा है इनकी पूरी टीम जो एक खिलापन लगी यहां पर योगी और मोदी रात को दो बजे सारे अधिकारियों से मिटिंग लेते हैं अरे हराम खोरो अकर तुम्हें इतना खत्रा है तो आईये सिधा सामना कीजे पीट पे क क्यों वार करते हो मैं चाहता हूं मनी वाई को दो समद करें जैंक विश्वास शर्वहारा का यदि तुमने खोया तो आसन्न मौत की गहन गोस गड़ जाएगी इसी वरास में यदि बाध बाधने से पहले धर्ती का जल सूक गया तो धर्ती की छाती में गरार पढ़ करनेगी दुनिया तुम्हारी करनी पिर पस्टाएगी मोधीजी पस्ताएगी मैं देशवास्तों से जो सुन रहे हो इसको लगातार पोश्ट करें मैं देशवास्तों से सवाल करना चाहता हूँ कि अगर जवान मीडिया में जाता है तो कानून का उलंगन हम किसके पास जाए अगर शमवाइधानिक तरीके से आज हम अपनी बात शंसत के माध्यम से देश के समक्ष रखना चाहा है तब भी हमें रोका जा रहा है सवाल है कि हम कहां जाएं क्या हम आत्म हत्या कर लें क्या हम हत्यारों ढालें हमारे पास क्या तरीका है जब आज हम शामयधानिक तरीके से एज भादूर की बात देश के साथ लाखों जवानों के शात हम रख रहे हैं तो हमें रोका जा रहा है सवाल क्या खाना खराब है एक रोटी की सिकायद करना क्या बहुत बड़ी सजा है सजापता मुझरी में मैं पूछता हूँ देशवास से पूछें अपने वीडियो में क्या खाने की सिकायद करना जो की एक रासन घोतारा है उस पे आप सजापता मुझरी में बलतकारी अपराधी तमाम दरिंदे चुनाव लड़ने हैं गुंगी पहरी सरकार आज लोक तंत्र की हत्या कर रही है मैं सभी देश वासम पहपिल कर करें बिल्कुल जो वाटसप पे हैं फेस्बू सोसल मीडिया आज हमें ट्रैक किया जा रहा है हमें न्यूज चोनलों में दिखाया नहीं जा रहा है हमारी बातों को दबाया ज़रा है इसको बात लखे कि क्या तेज बहादू सजाफ्ता मुझ्रिम है कहा जा रहा है एक सजाफ्ता मुझ्रिम है और रोका जा रहा है हमें हम आज शड़कों पर उतर रहे हैं आज हम कचारी का घहराव करेंगे हमें फासी दो हम लटकाओ हम कहा जाएंगे क्या हम देश ठोड़ कि हमारा ये देश नहीं है, मैं पूछना तो मैंने एक तीसाल, पंकज मिस्रा, अत्येज भादी, रिपान पठान, थुजाय मंदल, जलीन, इस सब क्या थे, आप एकी बात करें, हजारों यहां पे, आप आईए हमसे बात करें, आमने सामने हिम्मत है तो, हम मरेंगे इसी कासी में दफना दीजी, अगर है तो हमारा देश हम यहीं रहेंगे, यहीं आएंगे, फिर एक बाद अपील करता हूं कि जहां कहीं भी हो, इसका बिरोद करें, बिरोद करें, बिरोद करें, क्या तेज भादु साहजा आपता मुजरिम है, जैहिंग देशवासु, अब हम निकल अपने मिशन के तरह, मेरे सभी देश के प्यारे मित्रो, आप लोग वीडियो को सेर करते रहें, क्योंकि इस बक्त जो है, मुश्किल घडी में है, हमारे जो है, पूरे देश के जवान की आवाज तेज भादु जी की नमांग का जो है, खत्रे में है, क्योंकि सेंट्रल जिस तरह से हम जवानों की आवाज को दबार है, क्या ये सही है, क्या कमी थी, सिर्फ तो हमने तो सिकायत किया था कि दाल रोटी ही खराब मिलती है, वो जांच बैठा है, जांच आयोग नहीं क्लियर किया कि हाँ जवान में किसी करत्रकार की कमी नहीं है, तो फिर हम किस पहला बार इतिहास में ऐसा हुआ है, कि सेना से बर्खास्त जवान आज राजनीतिक मंच में हाथ जोड़के जो है, उर्चुनाओं में लड़ रहा है, नहीं तो अन्नत आप देख ले, किसी भी देश में जवानों ने हथियार उठाया और हम धियार का जवाब मोतोड जव है, कि हमने कौन सी सजापता किया है, कि जिस तरह से हमें कहा जा रहा है, कि आप चुनाओं नहीं लड़ सकते हैं, हमें कोई सर्विस नहीं कर सकते हैं, नहीं कोई प्राइबेट सर्विस कर सकते हैं, पर एक माध्यम जो आवाज बने, हम चुनाओं में लेकिन क्या नतीजा नतीजा निकला कि उसमें भी आप अडंगा लगा रहा हो हम फिर क्या करें ये जो बनारस में हजारो हजार की हुजुम में जो जवान जूट रहे हैं आ रहे हैं कल से पूरे देश के तरह से जवानों में खुल बलेट लिए बुकलाट हुई है कि सर्विस वारे भी क्या करें जो ऐसा इस्तितिन न हो जाए कि कहीं से विदरोम जैसे संका भी न हो जाए क्योंकि हमारी वागतेश बहदर जी की शिर्फ हेक नॉम स्ट्व लएशन और चुनाव लड़ने बसल की बीस लाख ज़वानों की ऐाज है और बीस लाख ज़वानों की आवाज कि देज बहदुर जी के माध्यम से हम जवान जो है पेड़ीते जवान संसद में पहुंचाना चाहते हैं जिसके बदोलत आज तमाम राजनितिक पातिया हम जवानों के साथ देने लगी तो आप हमसे में आगरा करना चाहता हूं कि जब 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 जो है नकसली महोष्ट करेंड़ आज सकते हैं विंदे क्रिमोल लड़ सकते हैं और जिए तो हम जैसे पर खास्त जावानीं कौन से क्या जोना क्या की हम चुनाव नहीं लड़ सकते हैं ऐसे лосьे गभी चरभाराएं आएंगी तो हम फिर जाएंगे क्या करेंगे क्या हमें मजबूरन को dł avas तो फिर हम करेंगे क्या इसलिए आप लोग से अनुरोध है कि ज्यादर से ज्यादर से ज्यादर सवाल पुछे चुनाओ आयोग से ट्वीट कर यूटूब से जिस तरह से आपका फज बनता आपका हक बनता है कि अखिर किस तरह से तेज बादूर जी का नमांकरों कर जा रहा ह है मित्रो अब रूखने का समय नहीं है ना सोचने का समय है लगातार बढ़ते जाएए आगे बढ़ते जाएए तेज बादूर जी का समर्थन कीजिए सर्फरोशी की तमन्ना सर्फरोशी की तमन्ना अभी हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बादुए कातिल में है कातिल में है कातिल तुम कातिल हो तुम कातिल हो बनारश की धर्ति से हम कह रहे हैं अगर हिम्मत है तो आओ आमने शामने चुनाओं में आओ हम दिखा देंगे तुम्हारी आउकाद बता देगे जैहिन जैभार। तैक यह बनारस vioส तक पहुचने कायात बहार रिए सुच्छान, आधा ज्यू जवान, जै किसाद टूरा।